चौदा परवरी को उत्राखन परिवर्तन के पक्ष में मर्दान करें। मानी चुनाव आयोग ने आज उत्राखन सहित पाथू राज्यों में चुनाव की ठीक्यां घोशित कर दी हैं। हम उसका बहुत-बहुत स्वाज़त करते हैं। कॉंग्रेस उत्रुक्ता से इस कित्यों की प्रदिक्ष्या कर रहे हैं। कॉंग्रेस कारिकरता चुनाव के लिए पूरी तरीके से संद्ध हैं। उनमें जोश है। और सबसे बड़ी बात यह है कि उत्राखन के मजदाता में भी चुनाव के में बहुत जोश है। और इस तरीके का जोश तब देखा जाता है जब रूलिक पाजी के खिलाफ बाताओन होता है। और लोग परिवर्तन की मानसिक्ता में होते हैं। और उत्राखन के में जिस तरीके से पिछले पांस साल कुछी दिन बाती रहे गए एक कुशासन को जेला है। एक ऐती जोशता को धेला है जो विकाज विरोधी रही है जो गरी विरोधी, मख्दूर विरोधी, नौजवान विरोधी, महिला विरोधी, करक्चारियों के विरोध में रही है, संगर्सील, सत्कियों के विरोध में रही है, धलितों, फिस्षणों, अब संक्यकूं, इन पास सालों में उत्राखन नकेवल महंगाई को जहला है लोगों की रसोई पर लोगों के सेट पर लोगों के जीद में टाका पड़ा है साथ साथ नौजवान के भश को भी सरकार की हरदर्विता से रोदे जाते वे दिखा है पर खाली हैं मगर भरे नहीं जा रहे हैं बार बार परिक्षा की ठितियें घोशित की जा रही है परिक्षा करवाई नहीं जा रही है तो रिजन नहीं निकाले जा रहे है तो निट्या नहीं दी जा रही है और इजिर कही निप्तिया हुई भी यह का जगो तो उसको भी आधे में से होल्ड कर दिया गया है तो जिस तरीके से नवज़वानू के भवश्य को रौधने का काम किया गया है उनके अर्वानू को खुचलने का काम किया गया है इन पांच वर्षू के अंजर डबल इंजन नौन स्टार्टर से दुवा है इसको स्वैम गूलिंग पार्टी ने स्विकार किया है इसलिए एक मुख्यमंत्री को वजट सत्र के दौरान जित मंत्री के रूप में जिस वजट को पाइलट कर रहे थे उसके पारित हुए बिना कान पगड़ के विधान सवा से उठा करके मुख्यमंत्री की पस से वाहर निकाल दिया गया उनको हटा दिया गया और दूसरे व्यक्ति को क्यों बनाया गया क्यों उनको हटाया गया अभी कोज भी मालूम नहीं है राजी की दंता को मालूम नहीं है कि हमारे हमारा भविश जिस ब्रती के हाथ में पौने चार साल से ज़्यादा समय में रहा उसको क्यों हटा दिया गया कहीं दंता को नहीं बताया गया और अब भाजपाई अहंकार का प्रतीत है कि कहा जा रहा है कि तीन दिये या देस दिये, तुमको क्या मंद्थी, यह भाजवई अंकार है। धिन नहीं है ज़िए हमने दस मुक्योंती बना दी होते, तो तब भी आपको सवाल करने का हग नहीं है, यह भाजवई अंकार की इंतिहाद। नदियां रौधी जा रही है नदियां गार गधेरे नाले सब खोट डाले गए हैं माने हाइकोट ने रोक लगा करके इस बात पर मोहर लगा दी है कि कहीं कहीं खानन को ले करके जो कुछ हम कह रहे थे वो अपसर दे और ये दिन के उजाले की तरीके से साफ है कि इस सरकार में इस समझ रष्टाचार की इंतिहा है पद बेचे जा रहे हैं और अंतिम समय तक भी पदों की सौड़े बादी होती रही है जो नितांग एक प्रकार से एलक्षन कोड अफ कंड़क के भी खिलाफ है सरकार को साथ दिन पहले से इस तरीके की गजविया भग कर देनी चाहिए लोगों को जूते आश्वासनों के ऐसी बहुचार की गई है दो बाबा एक दिल्ली से आकरके एक देहरादून से आकरके अपने पिटारे से जूटे मूटे आश्वासन जो धर्ती पर कहीं भी दी ये पहले मुख्यमंत्री हैं जिनके घोश्राओं के सबवा हिस्सा भी उसके साशना दे अमल होने की तो तिती नी भी उनके साशना देश तक नहीं लिकल पाए तो ये सब तरीके की जो कुछ व्योस्ता है उसकुछ व्योस्ता से ये निजात का समय आ गया है और चौद फर्वरी को उत्राखन को इस कुशातन से मुक्ति बिलेगी इसकी हमको आश्वा हम एलक्षन कीथिका स्वागत करते हैं जो प्रोशस एलक्षन कमिशन ने जारी की है हम उसका सबसद पार्लन करेंगे जिस कोड और कंडक्ट के अनपार्लन की राजनितिक दलू से अपिक्षा की गई है हम उसका भी पार्लन करेंगे और जो COVID प्रोटोकॉल के बालन की बात कही गई है Congress पार्टोकॉल के अपने अभ्यक्त की तरफ पे मैं इसको साथनिक पूट से कहना चाहता हूँ कि हम COVID को COVID प्रोटोकॉल का भी सससद बालन करेंगे और हम इतना जरूर कहना चाहते हैं कि पक्ष्मी बंगाल नहीं दोराए जाना चाहता है पक्ष्मी बंगाल में अपोजिशन जिसमें कॉंग्रेश भी समर्य थे उनसे अभ्यक्षा की गई जो कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करें और बूसी तरफ सतारूर जल ने और उनके सीर्स ने कोरोना प्रोटोकॉल का खुल करके उननन किया वस्तिकी हम समस्ते हैं यह पांच राजू के चुनाओं में नहीं आएगी एलेक्षन कमिशन मजबूती के साथ सतारूर जल को कोविट प्रोटोकॉल का और एलेक्षन कोड़ अपकंड़क का पालन करने के लिए उनको नियंस्तित करेगा और बहुत सारे अधिकारियों के विश्षे में सूतना एलेक्षन कमिशन के पास है जो सत्ता की मदद के लिए उच्छुक हैं ऐसे लोगों को के उपर एलेक्षन कमिशन नज़र रखेगा और हम कॉंग्रेस पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी का पूरा तंक तुनाव के लिए तयार है हमने 45 सीटू पर आम राय बना ली है सेज सीटू पर भी हम जल्दी राय बना लेंगे हम कुछ राद्वितिक कारणों से हमने दूसरी पार्टियों के मुव्मेंट को देख रहे थे कि वो किस तरीके से क्या कदम एलेक्शन को लेकर उठा रहे हैं तो हमारे करीब करीब सत्तर सीटू पर हम चर्चा करके अपना मानत बना चुके हैं और हम जल्दी अपने उम्मीवार खूशित करेंगे और हमारा इस बात पर इस पैसित होगा कि हम ज्यादा से ज्यादा इस सुनाओं में टेक्नलोजी का इस्तिमाल करें हम जिसमें वर्च्वल मीटिंग हैं जिसमें सोशल मीडिया आधी का भी कॉंटेक्ट पर जोर देंगे हमारे कारीकरताओं को सिमान रोध कर रहा हूं कि वो वन टुवन कॉंटेक्ट पर ज्यादा जोर दें हम अपना प्रणाम पहुंचा सकें अपनी माग पहुंचा सकें यहां एक बात मैं और इस सब पर जोर करके कहना चाहता हूं कि हमारी सब की कोशिस रहनी चाहिए उत्राखन के हिसमें कि हम शान्ति पूर्ण खड़िके से चुनाओं को खंड़ करें कि शान्ति पूर्ण तरीके से और लोगकांतिक तरीके से इस लड़ाई को लड़ें और इसमें सत्ता और धन का इस्तिमाल नहीं कि इसमें सत्ता और घन और सराव का इस्तिमाल हुआ तो इससे उत्राखन का बाताओं दूशित होगा और और ऐसा प्राद्वितिक दल जो भी है जो इस तरीके के इस्तिमाल करके बाताओं को प्रदूशित करने का काम करेगा हम जंता से कहेंगे कि उपर नजर रखिये और उनको तर्विए तो मैं तुछ से चौद अतारी की देज का स्वागत करता हूं और घुर्रा एलक्षन कमिशन पुर्रा उत्राखन और वकाप कॉंग्रिजन कहना चाहता हूं हम चिनाव के लिए पूरी दरीके संद्ध हैं और हमें पूरा भरोशा है कि मीडिया के दोस्त इस बार स्थны ये शबन को स्था थैंक यू